हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे ibps po प्री के कुछ रियल क्वेश्चंस और ये क्वेश्चन bank clerk एग्जाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट examine dot in पर आ, मेरे फ्री ब्लॉग्स भी ज़रूर पढ़ें। इसमें इंग्लिश सेक्शन से रिलेटेड सारे क्वेश्चन, सारे आंसर्स और सारे टॉपिक्स मैं कवर कर रहा हूँ। तो इन ब्लॉग्स को आप ज़रूर पढ़ें और अपने फ्रेंड सर्कल में भी इसके बारे में बताएं। ब्लॉग्स पढ़ने के लिए आपको लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है, आप साइट पर जाकर ब्लॉग सेक्शन में जाकर इन ब्लॉग्स को पढ़ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, ये question ibps PO pre exam में पूछे गए हैं, लेकिन सेम इसी तरीके के क्वेश्चन bank clerk एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं, प्री में और मेंस में। यानी ibps PO प्री में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, सेम उसी तरीके के क्वेश्चन आप bank clerk मेंस एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए, एक ये नए पैटर्न के क्वेश्चंस हैं और Banking एग्जाम आप जानते होंगे कि इसमें जो इसमें जो क्वेश्चंस आ रहे हैं इस समय वो काफ़ी डायनेमिक नेचर के आ रहे हैं और पैटर्न चेंज कर करके क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ताकि इसका पर्पज ये होता है कि स्टूडेंट्स का जो जो ओरिजिनल एप्टीट्यूड है, स्टूडेंट्स का जो ओरिजिनल आईक्यू है वो चेक किया जा सके। ठीक है, इसलिए Banking में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं वो चेंज्ड पैटर्न पर पूछे जाते हैं। अब यहां से हम इन क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए, इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है, word replacement in a sentence. यानी ये जो सेंटेंस दिया है इसमें चार, इसमें एक, एक पूरे सेंटेंस में चार वर्ड बोल्ड में दिए हैं, आप देख सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर सेंटेंस में लीड, रिज्यूम्ड, अपराइजिंग और अपीयर, ये चार वर्ड्स इसमें बोल्ड में दिए हैं। लेकिन इन चार वर्ड्स की पोजीशन हो सकता है गलत हो, यानी इसका मतलब यह है कि ए के स्थान पर हो सकता है बी आए और बी के स्थान पर हो सकता है ए आए, या सी के स्थान पर सी जो है, इस सी के स्थान पर ये डी आए और डी के स्थान पर सी आए। तो एक सेंटेंस के अंदर वर्ड्स का जो प्लेसमेंट है वो आपको सही करना है, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग ही फिर आपका आंसर होगा। तो एक ये नया पैटर्न है, इस ये बिल्कुल latest pattern है और इस तरह के क्वेश्चन अभी रिसेंटली जो ibps clerk मेंस 2018 का एग्जाम हुआ है उसमें ये क्वेश्चन पूछे पूछे गए हैं। 20 जनवरी 2019 को जो एग्जाम हुआ है उसमें ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो इसको हम यहां से देखते हैं, some American official lead to hope. Lead to hope का क्या मतलब होगा? कोई मतलब नहीं है इस लीड टू होप का। यहां पर आप, यहां पर यदि एक वर्ड होता है एक्सपेक्ट, या यहां पर अब देखिए, यहां पर यदि आप अपीयर लगाएं तो यहां पर यह सेंटेंस सही हो जाएगा, अपीयर टू होप। यहां पर आप अपीयर लगाएंगे तो इसका मतलब होगा कि some American official appear to hope, मतलब कुछ अमेरिकन ऑफिशियल्स को देख के ऐसा लगता है कि वो इस चीज की उम्मीद कर रहे हैं। Some American official appear to hope मतलब वो ऐसा लगता है कि वो इस चीज की होप कर रहे हैं। तो यहां पर अपीयर वर्ड सही हो सकता है, ठीक है। और चूंकि चूंकि यहां पर लिखा है टू आ पॉपुलर अपराइजिंग, तो लीड जो वर्ड होता है उसके बाद हम टू प्रपोजिशन का प्रयोग करते हैं, तो यहां पर आप लीड लगा सकते हैं, ठीक है। यानी ए और सी को आपस में आप इंटरचेंज कर सकते हैं और ए और सी को इंटरचेंज करके ये सेंटेंस आपका सही हो जाएगा। यदि आप ए और सी को इंटरचेंज करते हैं, ठीक है, तो उसके बाद ये सेंटेंस क्या हो जाएगा, some American officials appear to hope that resumed sanctions on Iran will lead to a popular uprising. इस सेंटेंस का मतलब क्या है कि कुछ अमेरिकन ऑफिशियल्स को देख के ऐसा लगता है कि वो उम्मीद कर रहे हैं कि ईरान के जो रिज्यूम्ड सैंक्शंस हैं, ईरान को जो हमने जो सैंक्शंस दिए हैं किसी भी चीज के लिए, उससे उससे एक विद्रोह खड़ा हो सकता है, कुछ ऑफिशियल्स ऐसा मानते हैं। तो पॉपुलर अपराइजिंग यानी अपराइजिंग वर्ड तो यहां पर सही है, और रिज्यूम्ड सैंक्शंस, ऐसे सैंक्शंस जिनको रिज्यूम कर दिया गया है, जिनको फिर से शुरू कर दिया गया है, तो रिज्यूम्ड सैंक्शंस ये जो कॉम्बिनेशन है ये सही है, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। सैंक्शन यहां पर नाउन है और रिज्यूम्ड यहां पर एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है। ऐसे सैंक्शंस जिनको रिज्यूम्ड कर दिया गया है, ऐसे सैंक्शंस जिनको रिज्यूम्ड कर दिया गया है। और अपराइजिंग, पॉपुलर अपराइजिंग मतलब जो एक कॉमन है। तो यहां पर ए और सी को आप इंटरचेंज करके इस सेंटेंस को सही कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा only A and C. B और डी मैंने बताया आपको कि बी और डी जो है ऑलरेडी सही है, तो इसलिए ए सी और बी डी आंसर नहीं होगा, आंसर होगा ए और सी, क्योंकि ए और सी को चेंज करने से ये सेंटेंस आपका सही हो जाएगा। तो यहां पर आपका आंसर होगा only A and C. I hope आपको ये समझ में आया होगा। और इस तरह से क्वेश्चंस को आपको करना है, कॉमन सेंस अप्रोच आपको रखनी है, रीडिंग आपको ज्यादा से ज्यादा करनी है, इंग्लिश न्यूज़पेपर की, पर्टिकुलरली हिंदू न्यूज़पेपर की रीडिंग आपको रेगुलरली करनी है, ठीक है। अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। अब देखिए इसमें हम किस तरीके से करेंगे इस क्वेश्चन को। टैरिफ हैज इंपोर्टेड, अब देखिए यहां पर हैज लगा हुआ है, तो हैज क्या है, एक हेल्पिंग वर्ब है, इसका मतलब यहां पर एक सब्जेक्ट आएगा और सब्जेक्ट के स्थान पर हम किसको लगा सकते हैं, सब्जेक्ट के स्थान पर हम चाइना को लगा सकते हैं। चाइना यहां से मैं क्यों हटा रहा हूं, क्योंकि हायर चाइना कुछ कुछ नहीं होता। हायर चाइना यदि आप कहते हैं तो यह नॉनसेंस होगा। हायर टैरिफ हायर हो सकता है, चाइना हायर नहीं हो सकता। समझ में आया? टैरिफ जो है, टैरिफ का मतलब किसी भी चीज पर आप जो आप जो भी उसकी जो जैसे जैसे मोबाइल के जो टैरिफ्स होते हैं, टैरिफ प्लान्स होते हैं, ठीक है, तो हायर या लोअर टैरिफ हो सकता है, चाइना नहीं हो सकता। यानी यहाँ पर आप टैरिफ को ला सकते हैं और यहाँ पर आप चाइना को ला सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि चाइना हैज इंपोर्टेड, मतलब किसी, किसी एंटिटी ने कुछ काम किया है। यहाँ पर हैज लिखा हुआ है जो कि एक हेल्पिंग वर्ब है, यदि यानी यहाँ पर एक, एक आपको डूअर चाहिए, और डूअर कौन हो सकता है? डूअर चाइना हो सकता है, टैरिफ नहीं हो सकता। हायर टैरिफ हो सकते हैं, यानी आप ए और सी को, ए और सी को आप चेंज कर सकते हैं। तो ए और सी को जब आप इंटरचेंज करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा China has imported higher tariff, ठीक है। यानी ए और सी आप, आप, आप इंटरचेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए on 603 item imposed from the US. Imposed का मतलब क्या होता है? जैसे हम टैक्स को किसी के ऊपर लगा देते हैं, इंपोज का मतलब होता है किसी चीज को किसी चीज के ऊपर लाद देना, उसको इंपोज कर देना, उसको फोर्स कर देना, उसको हम बोलते हैं इंपोज। तो आइटम को हम इंपोज नहीं करेंगे, आइटम को हम इंपोर्ट कर, करेंगे। आइटम को इंपोर्ट करने की यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए आपको थर्ड फॉर्म चाहिए वर्ब की, तो इंपोज्ड आप लगाएँगे तो यहाँ पर सही हो जाएगा। और यहाँ पर चूँकि हम आइटम की बात कर रहे हैं इसलिए यहाँ पर आप इंपोर्टेड लगाएँगे तो सही हो जाएगा। तो यहाँ पर भी चेंज की जरूरत है, यानी इसमें आपका आंसर होगा ए बी, सॉरी, ए सी और बी डी, यानी बी डी को भी चेंज करने की जरूरत है। देखिए बी, बी यानी इंपोर्टेड और डी यानी इंपोज्ड, यानी इंपोर्टेड की जगह इंपोज्ड आएगा और इंपोज्ड की जगह इंपोर्टेड आएगा। टैरिफ की जगह चाइना आएगा, यानी ए सी और बी डी, ए सी और बी डी इसमें आपका सही आंसर होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस हैं ibps po प्री के, और ये clerk मेंस एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। यदि आप पूरे सेंटेंस को आप पढ़ेंगे तो ये हो जाएगा China has imposed, China has imposed higher tariff on 603 item imported from the US. इस तरीके से ये पूरा सेंटेंस आपका हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं एक ये नेक्स्ट सेंटेंस है नाटो अलाय। नाटो का आपने नाम सुना होगा यदि आप जीएस की तैयारी करते हैं, करंट अफेयर्स की तैयारी करते हैं। इसका फुल फॉर्म है नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। एलाय का मतलब क्या होता है? फ्रेंड होता है, उसका, उसका साथी है, ये नाटो का साथी है। तो नाटो का साथी कौन होगा? वर्ल्ड तो होगा नहीं, टर्की हो सकता है। तो यानी टर्की को आप यहाँ पर लाएँगे तो सही हो जाएगा और वर्ल्ड को आप यहाँ पर लाएँगे तो सही हो जाएगा। नाटो अलाय टर्की, टर्की जो है वो नाटो का एक मेंबर है या साथी है। तो NATO ally Turkey leads the world, मतलब टर्की जो है वो पूरे वर्ल्ड को लीड करता है, ठीक है। NATO ally Turkey leads the world किस चीज में, इन द, यहां पर भी चेंज की जरूरत है। यहां पर आप देखिए, यहां पर यदि आप नंबर लगाएंगे तो ये हो जाएगा इन द नंबर ऑफ, जो कि एक सही फ्रेज होगा, ठीक है। In the number of journalist jail, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि टर्की जो है वो पूरे वर्ल्ड को लीड करता है, यानी टर्की से जितने जर्नलिस्ट को जेल किया गया है, जेल में डाला गया है, वो, वो उसका नंबर सबसे ज्यादा है पूरे वर्ल्ड में। तो टर्की इस चीज में पूरे वर्ल्ड को लीड करता है। इस, इस सेंटेंस का ये मतलब है, NATO ally Turkey leads the world in the number of journalist jailed, जिनको जेल किया जा चुका है, ठीक है। तो यहां पर एक तो चारों ही वर्ड्स को आपको चेंज करने की जरूरत है। यहां पर ए और बी और सी और डी, एक तो आपको यहां पर चेंज करना पड़ेगा वर्ड के स्थान पर, यहां पर ए बी और सी डी, ए बी और सी डी, यानी आपका आंसर होगा फर्स्ट इसमें, ठीक है। ए के स्थान पर बी आ जाएगा और यहां पर सी के स्थान पर डी आ जाएगा, तो आपका आंसर होगा इसमें फर्स्ट, ठीक है। इस तरीके से इन क्वेश्चन को करना है। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। इन 2016 राइजिंग वायलेंस, देखिए राइजिंग वायलेंस सही है, यहां पर इसको चेंज करने की शायद जरूरत नहीं है। राइजिंग वायलेंस, क्योंकि वायलेंस जो होता है वो राइजिंग होता है, मतलब राइजिंग वायलेंस मतलब आ, आ, ऊपर उठता हुआ या भड़कता हुआ, भड़कती हुई हिंसा। राइजिंग वायलेंस मतलब भड़कती हुई हिंसा। इन 2016 में एक केस हुआ था जिसमें, जिसमें उरी और पठानकोट के ऊपर कुछ मिलिटेंट्स ने अटैक किया था। यदि आप करंट अफेयर्स पढ़ते हैं तो आपको पता होगा ये उरी जो है वो जम्मू एंड कश्मीर में है। इन 2016 rising violence, rising violence okay है, यहां पर कोई दिक्कत नहीं है इसमें। In Pathankot by Islamic militants culminated in attacks on Indian forces at Uri and Kashmir. Culminated का क्या मतलब है? ये कीवर्ड है। कल्मिनेटेड का मतलब है कि कोई चीज का, किसी चीज का कहीं से शुरू होना और कहीं चीज कहीं पर जाकर उसका खत्म होना। कल्मिनेट मतलब वो, वो वहां पर जाकर चरम सीमा पर पहुंच गया, वहां पर जाके वो खत्म हुआ। इसको हम कल्मिनेशन भी बोलते हैं। कल्मिनेटेड एक्चुअली वर्ब है और कल्मिनेशन जो है वो नाउन है। तो इसमें देखिए उरी और पठानकोट पे एक्चुअली अटैक हुए थे। अटैक जो शुरू हुए थे वो कश्मीर में शुरू हुए थे। राइजिंग वायलेंस, वायलेंस पहले वायलेंस होता है फिर अटैक होते हैं। किसी भी जगह पर, ये कॉमन सेंस है कि किसी भी जगह पर, या कश्मीर हो या कोई भी जगह, पहले वायलेंस होगा, पहले वहां पर हिंसा भड़कती है, उसके बाद अटैक करते हैं एक पार्टी दूसरे पार्टी के ऊपर।
तो इन 2016 राइजिंग वायलेंस इन कश्मीर होना चाहिए यहाँ पर, क्योंकि इस्लामिक मिलिटेंट जो है ये कश्मीर में है और राइजिंग वायलेंस जो शुरू हुआ था वो कश्मीर से शुरू हुआ था। उसके बाद अटैक्स हुए थे इंडियन फोर्सेस पर उरी में और पठानकोट में, यानी पठानकोट के स्थान पर कश्मीर आएगा और कश्मीर के स्थान पर इसमें पठानकोट आएगा, यानी बी और डी को आपको इसमें चेंज करने की जरूरत है। बाकी सब सही है क्योंकि Islamic militant, by Islamic militant culminated, culminated हम कल्मिनेटेड जो वर्ड है इसको किसके लिए यूज कर रहे हैं? कल्मिनेटेड को हम यूज कर रहे हैं राइजिंग वायलेंस के लिए। राइजिंग वायलेंस सब्जेक्ट है, कल्मिनेटेड वर्ब है इसमें, ठीक है। तो यहां पर कल्मिनेटेड तो सही है और राइजिंग वायलेंस भी सही है, यानी उसको चेंज करने की आपको जरूरत नहीं है। पठानकोट और कश्मीर को आपको चेंज करने की जरूरत है। तो इसमें आपका आंसर होगा ओनली बी एंड डी। चलिए आगे देखते हैं। देखिए ये कुछ स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चन हैं और इनको देखते हैं। She held something at her side which was totally hiding by the folds of her sari. She held something, उसने कुछ पकड़ा हुआ था। She held something, तो ये सही है। एट हर साइड ये यहां भी सही है। Which was, which was totally hiding के स्थान पर हम बोलेंगे विच वॉज टोटली हिडन, क्योंकि वॉज के साथ हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं, ठीक है, क्योंकि ये पास्ट कंटिन्यूस टेंस नहीं है। हम इसमें ये नहीं बोल सकते विच वाज टोटली हाइडिंग, जिसको छुपाया जा रहा था, जो छुपा हुआ था, जो पूरे तरीके से छुपा हुआ था, ऐसे हम बोलेंगे। तो वॉज हाइडिंग में वॉज हिडन बोलेंगे एक्चुअली यहां पर, और वॉज हिडन में हिडन जो होगा इसको आप थर्ड फॉर्म भी मान सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से ये एडजेक्टिव है यहां पर, was hidden, it was hidden. तो इज एम आर और वॉज वर्ब के साथ, इज एम आर और वॉज वर्ब के साथ आप थर्ड फॉर्म भी लगा सकते हैं और एडजेक्टिव भी लगा सकते हैं, जैसे इट वॉज टोटली डैमेज्ड, ठीक है, it was torn, it was hidden, इस तरीके से। तो यहां पर ये हाइडिंग के स्थान पर इसमें होगा हिडन और सी इसमें आपका सही आंसर होगा, ठीक है, ओनली सी इसमें आपका सही आंसर होगा। तो इस तरीके के स्पॉटिंग एरर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपको। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, the father forbade his son. Forbade एक सेकेंड फॉर्म में, फॉरबेड की, फॉरबेड का मतलब होता है मना करना। The father forbade his son, ये यहां तक सही है, to walk in the sun and play with his friends on the road. देखिए कितना ट्रिकी ये क्वेश्चन है, देखने से ये सेंटेंस बिल्कुल सही लगता है, लेकिन इस सेंटेंस में एक माइनर सी मिस्टेक है कि the father forbade his son to walk in the sun, और यहां पर हम बोलेंगे और इन प्लेस ऑफ एंड और play with his friends on the road, क्योंकि ये दोनों अलग अलग एक्टिविटी है। फादर ने अपने सन से मना किया कि वो धूप में नहीं चले और अपने और धूप में ना चले और अपने और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ना खेले।
तो एंड का मतलब होगा कि दोनों एक्टिविटी एक साथ में हो रही है ये, ठीक है, to walk in the sun and play with his friends, लेकिन ये दोनों अलग अलग एक्टिविटीज हैं, ना तो वो धूप में चले और ना ही वो अपने फ्रेंड्स के साथ खेले। तो इसलिए यहाँ पर एंड के स्थान पर इसमें हम और का प्रयोग करेंगे। तो इसमें आंसर होगा आपका आ, किसमें है ये, सी में है, ओनली सी इसमें आपका आंसर होगा। काफी ट्रिकी ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the movement which aims to raise awareness. Movement का मतलब कोई भी आंदोलन, एम्स का मतलब उसका उद्देश्य है, रेज का मतलब किसी चीज को बढ़ाना या उठाना। एक ऐसे आंदोलन की यहां पर बात हो रही है जो अवेयरनेस को बढ़ाता है। The movement which aims to raise awareness, जो जनजागृति को बढ़ाता है, अवेयरनेस को बढ़ाता है, which aims to raise awareness about climate change, climate change के बारे में जो हमारी अवेयरनेस को बढ़ाता है। Hopes to bring people together, उससे ऐसी उम्मीद की जाती है कि वो लोगों को साथ में लाता है। Bring people together to think about what they can do for, देखिए फॉर एक प्रपोजिशन होता है, यदि आप फॉर यहाँ यहाँ पर आप लगाएंगे तो आपको वर्ब की आईएनजी फॉर्म लेना पड़ेगी यहाँ पर, लेकिन ये सही जो वर्ड होना चाहिए यहाँ पर वो होना चाहिए to, what they can do, what they can do to reduce, what they can do to reduce. तो यहाँ पर in place of for you should write to. तो कितने कितने ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं Banking Exam में, और बहुत ही माइनर और बहुत ही सटल मिस्टेक्स होती हैं जिनको पहचानना बहुत मुश्किल होता है, और इस तरह की एरर्स को केवल आप प्रैक्टिस से कर सकते हैं। तो इसमें आपका आंसर होगा D, which they can do to reduce harmful pollution. D इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। I decline the invitation not because I did not want to go but because I have no time. ये सेंटेंस सरल है। डिक्लाइन यानी पास्ट टेंस की बात हो रही है यहाँ पर। देखिए यहाँ पर भी ये पास्ट टेंस की वर्ब लगी हुई है, तो पास्ट टेंस की वर्ब लगी हुई है तो इसका मतलब है पूरा सेंटेंस ही आपको पास्ट टेंस में लिखना होगा, और इन प्लेस ऑफ हैव यहाँ पर आपको बोलना पड़ेगा हैड। तो यहाँ पर डी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर होगा आपका डी। तो ये है रियल क्वेश्चंस Banking के, और सेम इसी तरीके के क्वेश्चन आप फोर्थ कमिंग Banking Exams में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और इस तरह के क्वेश्चंस, काफ़ी क्वेश्चंस मैं अपने ब्लॉग सेक्शन में दे रहा हूँ पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ और पूरे आंसर के साथ, और इन तो इन ब्लॉग्स को आप जरूर पढ़ें। एग्जामिनी डॉट इन वेबसाइट पर ब्लॉग सेक्शन में आपको जाना है, इसके लिए लॉगिन करने की जरूरत नहीं है, वहीं से आप ओपन करके इन ब्लॉग्स को आप पढ़ें और इनसे आप फ़ायदा उठाएं, ठीक है। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.